Indiabulls housing finance अपना गेम खेलना स्टार्ट कर दिया है दोस्तों। Zone to zone buy level खत्म हो गया, zone to zone sell level खत्म हो गया। अब zone to zone buy level with no movement, with no price action. Candle chart में भी आप सभी को डिटेल ही देखने को मिल रही है। अगर आप मिस कर रहे हैं तो आज के वीडियो में आप देख सकते हैं कैंडल चार्ट एनालिसिस में मैं कैसे बता रहा हूँ कि इसके अंदर 170 टू 190, 190 टू 210, 210 टू 240 लेवल आप सभी को Indiabulls housing finance limited के अंदर देखने को मिलेंगी ही मिलेंगी। थोड़ा पेशेंस लगा के चलिए। आज का वीडियो आप सभी के सपोर्ट के लिए है दोस्तों। मैं हर हफ्ते आपके लिए, आप सभी के लिए सपोर्ट वीडियो अपलोड कर रहा हूं, क्योंकि नो मूवमेंट देखते हुए इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के अंदर ज़्यादातर सभी लोग एग्जिट करने की कोशिश कर रहे हैं। ध्यान से सुनिए, एक दो मिनट निकाल लीजिए, वीडियो पॉज करिए, आप एनएससी इंडिया पे जाइए, उसमें देखिए इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस का डिलीवरेबल क्वांटिटी में कितना चेंजेस आ रहे हैं, यानी ज़्यादा से ज़्यादातर लोग इसे बाई करके चल रहे हैं क्योंकि ओवर सेलिंग जोन के नीचे चल रहा है और ओवर बाइंग भी हो रहा है। Indiabulls housing finance limited आज के दिन आप सभी को फ्यूचर टारगेट्स क्या हैं आप सभी को मैं कैंडल चार्ट एनालिसिस करके बताने वाला हूं। Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल, आप लोगों के सामने स्टॉक पे बात कर रहा हूं Indiabulls housing finance limited. अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पे आए हैं तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। दोस्तों कैंडल चार्ट डिटेल ही देखिए, इसके अंदर जो no movement with no price action इधर लेके चल रहा था ओवर सेलिंग जोन के नीचे के बाद, उसके बाद वैसा ही मूवमेंट इधर कंटिन्यूअसली लाइनिंग लेके चल रहा है दोस्तों, वो भी ओवर बाइंग होते हुए। अगर ये अप ट्रेंड लाइन सडन में भी टच करने लगा, आपको ऐसा वाला सुपर ट्रेंड इसमें देखने को मिलेगा। अगर सुपर ट्रेंड देखने को मिलेगा तो इमीडिएटली स्टॉक के अंदर एग्जिट करने की कोशिश करिए, क्योंकि इसके अंदर जो ओवरबॉट हो रहा है स्टॉक, ज़्यादा से ज़्यादा डिलीवरेबल क्वांटिटी में चेंजेस आ रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक को बाई भी करके रख रहे हैं। आप देख सकते हैं इंडिया बुल्स का प्रमोटर्स भी इंटरेस्टेड है इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के अंदर बाइंग करने के लिए। और एक बार डिटेल ही बता दूं, जो आप थोड़ा दूर थोड़ा पीछे चले जाइए, सात से आठ महीने पीछे चले जाइए, मई टू फरवरी में चले जाइए, जो इसके अंदर गैप डाउन गैप डाउन कर कर ओपनिंग्स हुई है, इसने बस सेवेंटी परसेंट का गैप डाउन क्लोज किया है, पर ऊपर लेवल का जो गैप डाउन क्लोज होता हुआ दिखा, ये लेवल के पास आप देख सकते हैं ओपनिंग होता हुआ दिखा, ये वाला रिकवरी लेके नहीं चल रहा है दोस्तों। आगे बढ़ा बढ़ता हुआ दिखा तो स्टॉक आपको 320 लेवल्स भी Indiabulls housing finance limited के अंदर देखने को मिलेंगी। यही है मेरे future targets Indiabulls housing finance limited के अंदर। और एक बात दोस्तों, इसके अंदर जो नो मूवमेंट No movement with no price action चल रहा है, इधर ओवर बाइंग हो रही है दोस्तों। आगे चल के आपको लगातार movement Indiabulls housing finance limited के अंदर देखने को मिलेगा। जो भी फ्रेश एंट्री करना चाह रहे हैं फ्रेश एंट्री करके ले चल सकते हैं। जो भी ऊपर लेवल पे स्टॉक को बाई करके परेशान हो रहे हैं, आप सभी नीचे लेवल पे एवरेज स्ट्रेटेजी मेंटेन करिए। ऊपर आप कितना भी क्वांटिटी खरीदिए, अगर आप 200 खरीदें तो नीचे आप क्या करिए 400 खरीदिए, पूरा नीचे से नीचे लेवल का ओवरऑल एवरेज मूवमेंट बनेगा। अगर आप ऊपर 100 खरीदें तो नीचे भी 100 खरीदें, अगर ऊपर 100 खरीदें तो 200 खरीदिए, 200 खरीदें तो नीचे 200 खरीदिए, आपकी मर्जी, जैसा आपको सही दिख रहा है वैसा स्टॉक को बाई करके चलिए, क्योंकि आगे चल के लगातार रॉकेट मूवमेंट आप सभी को इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के अंदर देखने को मिलेगी ही मिलेगी। अगर ये थोड़ा आपको पैनिक करने की कोशिश करेगा, ये भी ध्यान रखिए, थोड़ा पैनिक करने की कोशिश करेगा, डराने की कोशिश करेगा। अगर आप एग्जिट कर रहे हैं दोस्तों, ये बेवकूफ़ी ही होगी, वो आप वो डराएगा, आप एग्जिट करेंगे, बेवकूफ़ी होगी दोस्तों। अगर मैं कुछ गलत बात कर रहा हूँ तो मुझे माफ़ कर दीजिए, दिल से माफ़ करिए, पर आप लोग नुकसान ना जाए यही मेरी इच्छा है दोस्तों। इसीलिए थोड़ा सा रिवर्सल जाने की कोशिश करेगा तो भी फाइनल से फाइनल 340 335 टच करने की कोशिश करेगा, पैनिक करने के बाद उसके बाद आप सभी को ऊपर लेवल देखने को मिलेगा Indiabulls housing finance limited के अंदर। जितना बायर्स को कैच कर रहा है उतना ही जल्दी मूवमेंट देने वाला है स्टॉक, तो स्टॉक को होल्ड करके चलिए, एग्जिट तो करिए ही मत। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए for intraday live tips and stock market updates के लिए। आपको telegram channel का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। And thank you for your love and support and keep encouraging me दोस्तों। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन ऑल पे क्लिक कर दीजिए। आज का दिन है twenty third October 2020 Friday. Indiabulls housing finance limited का क्लोजिंग है 150.45 पैसा। ये जो मैं टारगेट निकाल रहा हूँ, टारगेट 26 अक्टूबर 2020 मंडे के लिए निकाल रहा हूँ। मंडे के दिन आपको मेरे लेवल्स पे बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले, सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिले। आप मेरे टारगेट लाइव मार्केट में यानी मंडे के दिन लाइव मार्केट में लेके चल सकते हैं। अगर एंट्री हो रही है मेरे लेवल्स पे तो targets and stop loss immediate लगा लीजिए। स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना प्रॉफिट हो रहा है, आपको खुद पता चल जाएगा।